मिर्जापुर के लेखकों और शो के क्रिएटर्स ने इस बात को पूरी तरह से पहले ही स्पष्ट कह दिया है कि इस वेब सीरीज में मिर्जापुर के नाम का इस्तेमाल काल्पनिक तरीके से ही किया जा रहा है। शो के संदर्भ में मिर्जापुर की वास्तविक छवि या उस शहर की अवहो हवा को आंकने की कोशिश ना की जाए। मिर्जापुर का शो के संदर्भ में नामकरण सिर्फ कल्पना मात्र है। शो इस लिहाज से मिर्जापुर की असल दुनिया का इस काल्पनिक मिर्जापुर से तुलना की आंखों से देखने पर जाहिर है मिर्जापुर के वासी निराश ही होंगे। सो वास्तविकता के मिर्जापुर को देख चुके दर्शकों को उस चश्मे को उतार कर इसे देखा जाना ही उचित है। इसलिए बात सिर्फ करण और उनके लेखकों की गढ़ी मिर्जापुर और उनके पात्रों की। बेशक मिर्जापुर वास्तविक दुनिया में कजरी के लिए जाना जाता है और इसके साथ सांस्कृतिक गतिविधियों वाला शहर माना जाता है, मगर करण, पुनीत और गुरमीत के काल्पनिक मिर्जापुर में संस्कृति भी कालीन भैया की है और सभ्यता भी कालीन भैया की है और इस कालीन भैया के लिए उसका धंधा ही उसकी संस्कृति और सभ्यता है। ड्रग्स बेचना, बारूद और देसी कट्टा और वह भी कारपेट के अंदर, यही उनका व्यवसायिक धर्म है। करण इस वेब शो में एक ऐसी कहानी लेकर आए हैं जहां बात बाद में की जाती है, बंदूक पहले तानी जाती है। शो की सबसे बड़ी खासियत लेखनी की है। संवाद माहौल के मिजाज से बिल्कुल सटीक हैं। खास तौर से पंकज त्रिपाठी जो कि शो में कालीन भैया के किरदार में हैं, उनकी दबंगाई पर उनके लिए लिखे गए संवाद बिल्कुल सटीक बैठते हैं। शो की खूबी है कि शुरुआती के दो एपिसोड आपको सभी पात्रों से रूबरू कराते हैं और आप सभी के किरदार की विशेषताओं को देखकर हैरान होते हैं। शुरुआती एपिसोड में ही हम कालीन भैया की दबंगई का नज़ारा देख लेते हैं। कालीन दबंग है, लेकिन घर आकर वह एक चिंतित पिता है, क्योंकि उनका बेटा मुन्ना समझदार नहीं है और कालीन को लगता है कि वह उनके व्यवसाय को आगे बढ़ाने में निरर्थक होगा। मुन्ना में व्यवसाय के गुण नहीं है, हुनर नहीं है, लेकिन वह बिगड़े बाप की औलाद की तरह उन्हें अपने पिता की तरह ही राज करना है। इसी बीच में कालीन के दो ऐसे लड़के मिलते हैं जिसमें कालीन भैया के सारे गुण नजर आते हैं जो अपने बेटे में नहीं आते। यही से कहानी में काफ़ी ट्विस्ट आते हैं। दो मासूम से दिखने वाले लड़के कैसे कालीन भैया पर ही राज करने लगते हैं, यह देखना दिलचस्प है। यह सच है कि कई जगह आपको अनुराग कश्यप के गैंग ऑफ वासेपुर के याद आ सकती है, लेकिन मेकर्स ने खून खराबा दिखाने में कोई कमी नहीं छोड़ी है। परिवार, जालसाजी, सत्ता का खेल, औलाद का मोह, दबंगई, गुंडागर्दी, सेक्स और इन सब के बीच श्रेया अली और विक्रम श्वेता की लव स्टोरी भी दर्शाई गई है। इस शो की सबसे बड़ी उपलब्धि है कि शो के मेकर्स ने कलाकारों का चयन बिल्कुल पारखी नज़र से किया है। पंकज त्रिपाठी ने कालीन के किरदार में गैंगस्टर की भूमिका में ऐसे जचे हैं जो बंदूक चलाता है, खून खराबा फैलाता है, पूरे शहर में जिसका आतंक है, मगर चेहरे पर कोई शिकन नहीं है। अब तक उसके निभाए किरदार में उन्हें इस किरदार से अभिनय में और एक्सटेंशन मिलता है। इस शो के सबसे बड़े सरप्राइज पैकेज हैं विक्रांत मैसी, जिन्हें अब तक कई फिल्मों में सेकंड लीड किरदार अधिक निभाए हैं। इस शो के मेकर्स ने विक्रांत ने चौंकाया है।
वह अब तक बेहद मासूम से दिखने वाले विक्रांत का बाहुबली किरदार प्रभावित करता है। अली फजल को शो में बॉडी साड़ी दिखाने का पूरा मौका मिला है। उनका किरदार टुकड़ों में प्रभावित करता है, मगर कई दृश्यों में उनका अधिक उतावलापन बोर करता है। हालाँकि अली और विक्रांत जब जब साथ दिखे हैं, दोनों की केमिस्ट्री काफ़ी जची है। गुड्डू की गन और बबलू का दिमाग दोनों मिलकर दर्शकों का मनोरंजन करने में कामयाब रहे हैं। वहीं देवेंद्र शर्मा ने भी अपनी फिल्मों से इतर अलग तरह का किरदार निभाया है। निराशाजनक यह है कि जहां शो की महिला किरदारों को दमदार इंट्रोडक्टरी दृश्य दिए गए हैं, वह एपिसोड पर एपिसोड धुंधली पड़ती जाती है। श्वेता, रसिका, श्रेया के हिस्से अगर कुछ दमदार दृश्य आते तो महिला पात्रों के लिए इसे शायद एक मिसाल माना जाता, जैसे गैंग्स ऑफ वासेपुर की महिला पात्रों को अनुराग ने सशक्त रूप से गढ़ा था। हमसे व्यापार है, हम व्यापार से नहीं। पंकज त्रिपाठी द्वारा बोला गया डायलॉग बताता है कि मिर्जापुर राजनीति ड्रामा थ्रिलर वेब सीरीज है। मिर्जापुर अमेजन प्राइम की तीसरी ओरिजिनल वेब सीरीज है जो कि भारत में ही बनी है। इससे पहले अमेजन प्राइम इनसाइड एज और ब्रीद बना चुका है। इस सीरीज में सभी किरदार अपने रोल में खासा फिट हैं। हालाँकि फिल्म में बंदूकों का रोल सबसे ज़्यादा देखा गया है। Country made guns, A K forty seven, pistol, unlicensed official और कंट्री मेड सभी तरह की बंदूकों का इस्तेमाल इस सीरीज में देखने को मिला है। मिर्जापुर का प्लॉट उत्तर प्रदेश राज्य के पूर्व में स्थित मिर्जापुर का है, जहां कालीन का व्यापार बड़े स्तर पर किया जा रहा है। सीरीज में भी इस व्यापार को दर्शाया गया है और इसे चलाने के लिए बंदूक, राजनीति और पुलिस के गठजोड़ को दिखाया गया है। सीरीज के मुताबिक मिर्जापुर में कालीन भैया यानी पंकज त्रिपाठी का राज चलता है, जो कि कालीन के व्यापार की आड़ में ड्रग्स और गन्स की तस्करी करता है। उनसे पूछे बिना शहर में पत्ता भी नहीं हिलता, जैसा कि फिल्म में गुड्डू पंडित का एक डायलॉग है, कालीन भैया का शहर, कालीन भैया का चौक, मिर्जापुर में भौकाल हो तो ऐसा। वही कालीन भैया के बेटे मुन्ना भैया ने दिव्येंदु शर्मा को अपनी जिम्मेदारियां कभी समझ नहीं आती और उनके फैलाए रायते को हमेशा उनके पिता को साफ करना पड़ता है। यही सीरीज में ट्विस्ट के साथ एंट्री होती है गुड्डू यानी अली फजल, पंडित बबलू यानी विक्रांत मैसी। गुड्डू और बबलू ईमानदार वकील के बेटे हैं। गुड्डू मिस्टर पूर्वांचल बनना चाहता है और बबलू आईएएस ऑफिसर। हालाँकि कालीन भैया उन्हें अपनी गैंग में शामिल करना चाहते हैं। हालाँकि यह बात मुन्ना भाई को पसंद नहीं आती और यहाँ से शुरू होता है पावर के लिए युद्ध। इस सीरीज को नौ पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सीरीज की कास्ट इसे देखने के लिए आपको एक बार तैयार कर भी ले, लेकिन इसका प्लॉट भी कई जगह उबाऊ है। सीरीज में बहुत सी चीज़ों को एक साथ लाने की कोशिश में इसकी कहानी की दिलचस्प को दांव पर लगा दिया गया है। कहानी में दिखाई गए हिंसात्मक सीन आपको डराने के बजाय बोर करते हैं। सीरीज के निर्माताओं ने वर्तमान समय में राजनीतिक, सामाजिक दृश्य को दिखाने की कोशिश की है, हालाँकि इसमें उन्हें सफलता नहीं मिली है। कास्ट की बात करें तो सीरीज में बबलू और गुड्डू के किरदार के साथ विक्रांत और अली फजल ने न्याय किया है और दोनों की एक्टिंग को अच्छा कहा जा सकता है। वहीं पंकज त्रिपाठी ने हमेशा की तरह अपने रोल को शानदार तरीके से निभाया है। मिर्जापुर की कहानी ऐसी है जिसे दर्शक पहले कई बार देख चुके हैं, इसलिए अगर आप कुछ नया देखने की चाह में हैं तो यह सीरीज आपको निराश कर सकती है। मिर्जापुर टू में दर्शकों को पहले सीजन की तुलना में सब एक्स्ट्रा मिलता है। कास्ट, एपिसोड, गालियाँ और डिसअपॉइंटमेंट सब। मेकर्स ने इस सीजन को एक कदम आगे ले जाने के लिए काफ़ी मेहनत की है। वो इसमें कामयाब भी रहे और पिछले सीजन से थोड़ा और आगे ले जाकर इसमें नौ के बजाय दस एपिसोड दे दिए। इस सीजन में कई दुखी करने वाले सीन भी हैं। एक सीन तो आखिरी एपिसोड में है, जब दर्शकों को पता चलता है कि अगले सीजन में उन्हें फिर से शरद शुक्ला यानी अंजुम शर्मा के किरदार को देखना पड़ेगा। पूरे सीजन के दौरान आप सोचते रहते हैं कि बदला किसके साथ लिया जाएगा, कालीन भैया के साथ या फिर मुन्ना त्रिपाठी के साथ। सीजन खत्म होने पर पता चलता है कि असली बदला तो आपके साथ लिया गया है। मिर्जापुर के दूसरे सीजन में हर कोई कुछ ना कुछ सीखता है। सीजन में गोलू गुप्ता ने श्वेता त्रिपाठी बंदूक चलाना सीखती हैं और जनता इन सबको झेलना। सीजन की शुरुआत मौत का बदला लेने से होती है और सीजन का एंड देखकर तो बदले की ही मौत हो जाती है। अगर लास्ट के दो एपिसोड को निकाल दिया जाए तो इस सीजन का हाल गुड्डू पंडित जैसा है, ना चल सकता है ना उठ सकता है, बस हमेशा गुस्से में गालियाँ देता रहता है। इस सीजन में काफ़ी ट्विस्ट और टर्न्स हैं। इन्हीं सब के कारण बीच के एपिसोड में कहानी एकदम स्लो हो जाती है। सीजन में मरना मरना ही दिखाया गया है और अंत तक आते आते तो एक मौत सीजन की कहानी की भी हो जाती है। इस सीजन में अली फजल का शरीर देखकर आप भी कहेंगे कि पिछले सीजन में खाए स्टेरॉइड्स उन पर इस सीजन में असर कर रहे हैं। मुन्ना त्रिपाठी पूरे सीजन में केवल माँ को याद करते रहते हैं, ना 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 अपनी नहीं बल्कि दूसरों की। अगर शॉर्ट में निपटाएं तो इस सीजन में शिवा चड्ढा यानी गुड्डू की माँ, आरिफ खान यानी बाबर, रॉबिन यानी प्रियंशु पेनविली ने काफ़ी अच्छा रोल किया है। सीरीज का म्यूजिक काफ़ी दमदार है, सुनते हुए इंट्रो क्लिप करने का मन नहीं करेगा। कहानी पहले सीजन जितने दमदार नहीं है, मेकर्स ने सारी ताकत अली फजल के शरीर को बड़ा करने में लगा दी है। पहले और इस सीजन में उतना ही अंतर है जितना गुड्डू पंडित और दद्दा त्यागी की हाइट में। बाकी सीजन खत्म करते वक्त आप भी रॉबिन की आवाज़ सिर्फ इतना ही कहेंगे, ये भी ठीक है। अमेजान प्राइम की वेब सीरीज मिर्जापुर उस वक्त चर्चा में थी। इस सीरीज में उत्तर प्रदेश के उस शहर की कहानी है जो अभी तक कायदे का शहर नहीं बन सका है। ऐसा शहर जो देखने में कस्बा ज़्यादा नज़र आता है। हकीकत में मिर्जापुर बहुत कुछ आज भी ऐसा ही है। आपस में छतों के मिलने, तंग गलियां, भीड़ और कोर्ट कचहरी इसके शहर होने का भ्रम है। कायदे से यह शहर जंगल की तरह है, वैसा ही जैसे अवध और पूर्वांचल के तमाम शहर अपनी सच्चाई में हैं।
ऐसा शहर जहाँ के जिलाधिकारी कार्यालय तक लोगों के साथ सांडों और कुत्तों के भी पहुँच है, जहाँ की सड़कों पर मुझे एक्सीडेंट ना हो जाए से ज़्यादा ज़रूरी इस बात का ख्याल रखना है कि कोई आकर मुझे ही ना ठोंक दे। एक ऐसा शहर जिसकी संवेदनाएँ पता नहीं किस बात से गुत्थम गुत्था हैं, जो नाराज़ होने पर माँ बहन की गालियों को बकता ही है, पर बहुत खुश होने पर भी ऐसा ही करेगा, ये तय है। और एक ऐसा शहर भी जहाँ होड़ पीछे छूट जाने की नहीं है। इस शहर की रेस दूसरे तरह की है, जहाँ ताकत सबसे ज़रूरी शर्त है, पर वैसा भी बिल्कुल नहीं है जैसा कि मिर्ज़ापुर में दिखाया गया है। जंगल में होता क्या है, जो जितना ताकतवर कद और पहुंच उतना ही मजबूत और कालीन भैया की तरह आसमान सरीखा ऊंचा। मिर्ज़ापुर एक ऐसा ही शहर है जहां ज़्यादातर सपने दूसरे शहरों की तरह ही दिखते हैं, लेकिन बबलू पंडित यानी विक्रांत मैसी जैसे कई सपने ज़रूरतों की भेंट चढ़ जाते हैं और गुड्डू पंडित यानी अजी फजल जैसे सपने मिर्ज़ापुर का किंग जैसा भौकाल पाना चाहते हैं। कुछ चिंताएं भी हैं जो आमतौर पर शहरों को लेकर होती हैं। अपराध की आंच में सुलगते और बर्बाद होते शहर को बचाने की जद्दोजहद ये अब सपना एडवोकेट रमाकांत पंडित यानी राजेश तैलांग का है, लेकिन उनका ये भी सपना है कि लाइसेंसी गन के प्रोटेक्शन का मोहताज है। ये हमारे वक्त की विडंबना है। रमाकांत पंडित कमर में गन खोस कर अदालत प्रैक्टिस करने आते हैं। गुड्डू और बबलू पंडित उन्हीं के बेटे हैं। एक बेटी भी है, डिम्पी। गुड्डू बुद्धि से कमज़ोर है, दो साल लगातार फेल हुआ है। उसे बॉडी बिल्डिंग का बहुत शौक है और मिस्टर पूर्वांचल बनने का सपना देख रहा है। बबलू दुनियादारी और पढ़ने लिखने में बहुत होशियार है, लेकिन घर की माली हालात अच्छी पढ़ाई के लिए उसे लखनऊ जाने से रोक देती है। दोनों भाई और बहन एक ही कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। डिम्पी की सहेली स्वीटी यानी श्रिया पिलगांवकर गुड्डू को चाहती है। वह इस इंतज़ार में है कि कब गुड्डू उसे डेट पर ले जाता है। मुन्ना त्रिपाठी ने दिव्येंद्र शर्मा भी इसी कॉलेज में अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ रहा है। मुन्ना स्वीटी के एक तरफा प्यार में है। कॉलेज में स्वीटी की बहन भी है गोलू। गुड्डू कॉलेज और शहर में मुन्ना के रुआब से बहुत प्रभावित है। मिर्जापुर शहर में सिर्फ कालीन भैया का राज है। कालीन भैया यानी अखंडानंद त्रिपाठी यानी पंकज त्रिपाठी, जो हैं तो कारपेट के व्यवसायी, पर वो मिर्जापुर से पूर्वांचल के अपराध जगत को कंट्रोल करते हैं। कालीन भैया अधेड़ हैं और अपने बाबूजी यानी कुलभूषण खरबंदा की जगह बाहुबली हैं। बाबूजी व्हील चेयर पर हैं, दिन भर टीवी पर डिस्कवरी जैसे चैनल देखते रहते हैं। हाँ, कभी कभार ज़रूरत पड़ने पर बेटे और पोते को गाइड भी करते हैं। कालीन भैया का सबसे करीबी मकबूल यानी साजी चौधरी भी है, जो बेहद वफादार है। लेकिन कालीन भैया अपने बेटे मुन्ना त्रिपाठी की हरकतों से परेशान हैं।
जौनपुर के रतिशंकर शुक्ला यानी शुभ्रज्योति भारत से भी उसे हमेशा डर है। रीत की निगाह बराबर मिर्जापुर को काबू में लेने की है। उसे इस बात की भी चिंता है कि शहर में डर का जो साम्राज्य और कारोबार उसने और उसके बाप ने खड़ा किया है, उसे मुन्ना कैसे संभालेगा। कालीन भैया की एक और चिंता है, कम उम्र की दूसरी पत्नी बीना त्रिपाठी यानी रसिका दुग्गल की। वह इस बात का ख्याल रखते हैं कि बिस्तर पर एक पति की जिम्मेदारी अच्छी तरह से निभा ले, हालांकि ऐसा होता नहीं है और बीना त्रिपाठी पति से अतृप्त है। बीना छिपकर घर के नौकर राजा से हम बिस्तर होती है। गुप्ता जैसे पुलिस अफसर भी हैं जो तनख्वाह तो सरकार से लेते हैं और कालीन भैया के लिए सरकारी प्रोटेक्शन देने का काम करते हैं। गुप्ता जी स्वीटी और गोलू के पापा हैं। मिर्जापुर की कहानी के के केंद्र के शहर पर कब्जे को लेकर जंग है। बाबूजी यानी कुलभूषण खरबंदा, अखंडा, रति और मकबूल की मदद से ठाकुर माफियाओं को मारकर कभी इस शहर पर कब्जा करते हैं और उत्तराधिकारी दे देते हैं। अपने बेटे अखंडा और पोते मुन्ना को रति को वफादार बनाते हैं। ये बात रति को पसंद नहीं आई। हादसे होते हैं, कभी खुद को त्रिपाठी फैमिली का हिस्सा समझने वाले रति को मिर्जापुर छोड़कर जाना पड़ता है। एक हादसे में अपनी बहन, पिता और मां को मुन्ना त्रिपाठी के हाथों बचाते बचाते गुड्डू और बबलू अपराध के रास्ते चले आते हैं। मुन्ना के भयानक पिटाई के बाद उसके पास दो ही विकल्प हैं, एक या तो कालीन भैया से दुश्मनी में अपनी जान गंवा दे या फिर कालीन भैया के लिए काम करे और मुन्ना त्रिपाठी के खिलाफ हत्या के मामले को रफा दफा करवाए। दोनों भाई कालीन भैया के ऑफर को मान लेते हैं। इसके बाद शहर में कालीन भैया के लिए दोनों भाइयों की जोड़ी अपराध में एक पर एक कारनामे अंजाम देती है। गुड्डू और बबलू को कालीन भैया का साथ पसंद नहीं, वह अंदर ही अंदर दोनों से कुढ़ा हुआ है। बेटों के अपराधी बनने के बाद रमाकांत उन्हें घर से निकाल देता है। गुड्डू ताकत से तो बबलू अपने दिमाग से कालीन भैया के कट्टों का कारोबार कामयाब मुनाफे में ला देता है। वह कालीन भैया के लिए हत्याएं करता है। कारोबार में बढ़ोतरी से खुश कालीन भैया दोनों भाइयों की अफीम के कारोबार में भी शामिल कर लेता है। कालीन की आड़ में उसका कारोबार फल फूल रहा है। भले ही गुड्डू और बबलू को घर छोड़ना पड़ता है, लेकिन उसकी मां वसुधा पंडित शहर में बेटों रुतबे से बहुत खुश हैं। उधर नेता यानी यादव जी चुनाव में फंड के लिए कालीन भैया से पॉलिटिकल प्रोटेक्शन के बदले ज़्यादा से ज़्यादा फंड की डिमांड करते हैं। होली पार्टी में मुन्ना और यादव जी भिड़ जाते हैं। मीटिंग के लिए आया रति शुक्ला त्रिपाठी फैमिली और यादव जी के बीच तानातनी का फायदा उठाने की कोशिश में है। यादव जी उसे चुनावी फंड के बदले मिर्जापुर देने का सौदा कर लेता है। हालांकि कालीन भैया की मनाही के बावजूद गुड्डू, बबलू और मुन्ना।